हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं जापर की तरह बढ़ो एक कोना चान बारो साब कुछ पता चला साब अभी नहीं गोपी पता चलेगा तो मैसे आ जाएगा अंदर से साब साब कुछ तो बता ही अभी बताया नो गोपी को अब तुझे अलग से बताना पड़ेगा नवीन पता चलेगा तो दोनों को पता चल जाएगा सुभा से लगे हुए हैं जंगल भी छोटा नहीं है उपर से जंगली जानवर भी कम नहीं है सब्सक्राइब दोनों अर्तों विसे कभी पता नहीं चला अवी तक रचाएं पता लगाया कही सो तो नहीं है कि अमारी टीम जंगल में ढून रही है और दोनों अर्ते अपने पर वापस रौट गही है नो सार गाव में कॉन स्टेबल तेनाथ है अपने कोई लोटा नहीं है सर यक औरत का पती और एक औरत क बेटा रादपर जंगल में ही बैठे हु अ है सयनी में भी निकलगा हूँ जंगल के लिए। ज mapped देहा है हम को उट इसार्च को और फैलाना होगा सर एक औरत का पती है और एक औरत क बेटा है जंगल चुनने जाती थी जंगली जानवर तो सारे जंगल में पहले हैं सेनी और यह दोनों ओरते पुरी राज जंगल में रही है कि पीने दिखा था वो वेडरूम में रेस्ट करी थे नहीं वह नाएगी मतलब क्या जंदा क्योंकि आज चुड़ाल मालती की बारी है खाना पीना जाडू पुछा सब वही करें कि आज तो मालती है कहां अब कम उसकी नौकरानी है जो इपता रखे कि में सब कहां गई है किसी सथ गई है का कर रही है मालती लोटी नहीं जंगल से का पुछो से ललन से कि कही लकडिया बेचते बेचते इस चुड़ाल का दिल तो नहीं आगे उस पर ललन भाई मालती आई थी मालती तो अभी तक नहीं आई गोपी लेकिन ललन भाई आपको लकडि बेच बाच कर हर रोज पांच बेच तक लोट आती है मालती वही मैं भी सोचूँ साथ बज़ गया अभी तक आई नहीं ऐसा क्या खाजाना मिलें ललन भाई माई थी क्या लक राधा जी तो अब तक नहीं आई दुपैर की निकलिये, आपके हानी आई घर नहीं लोटी, तो गई कहा मेरी माँ नमीन न तुम्हारी माँ राधा जी आई है और गोपी न तुम्हारी लुगाई मालती सार में लगता कोई जंगली जैनवर गसीट के लिए दोनों को और ये गोपी और रवी पूरी राध जंगल बे डूनते रहे, कुछ गावालों के साथ मालती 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 मालती? सर नांगदेव इलाके को पूरा कवर कर लिया, खुछ नहीं मिला, अब शापर की साइट देख रहे हैं, गोपी और नभिंग का कहना है कि मालती और राधा शायद छापर इलाके में लखडिया चुनने जाती थी, घर वाले और गाउवालों का कहना है कि ये दोनों औरतें कल को लग बग तीन वजए ही थी हैं और उसके बाद से घर वापस नहीं लोटी है, सर, सर, लाक मिली हो वहाँ पर पर बगाऊए है कर रहाँ जाता है कि अधे कर दो देंगे लिए और फोरेंस भी और फोर्ण सिंक और फोटोग्राफर को बलातो उस्टारी हैं जाता है अब लांगे लिए अभी बाहर लिक राएं कि तब देख लेना वार्षायद इससे किया होगा सर, सुजाइड दिखाने की नाकाम कोशिच की गी है यह देखो, साडी को ठीक से पेड से बांदा नहीं है सैनी, और जवान है, गोपी की पतनी मलती होगी सर सार, यह को आर लास मिलिये यह देखे सर लास सैनी, लगता है गलागोटा गया, दोनों साथ ही जंगलाय करती थी, और साथ ही मारी की सैनी है किसी जंगली जानवर का टेक नहीं, बल्कि किसी इंसान का टेक जो किसी जंगली जानवर से भी बतता रह लगत का लगत कि जप इंसे बहुई इंसानव encant सार्ण, सारे कुर्लाश माल्टी? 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 यह यह अज्ली? आप लोगों में से गोई जानता है कौने है यह आद्मी? पाका को यू वीदान तैसे? किसी का भी मोबाइल नहीं मिला इस लकड़े पर जो खून के निशान है वो विक्टिम माल्ती के खून से मैच करते हैं मोत हैमरेज से हुई है इसे सुसाइड दिखाने एक नाकाम कोशिश थी सर पर किसी भारी चीज से वार किया गया होगा कोई सेक्शल असॉल्ट? हाँ, अटेंब्ट तू रेप कह सकते हैं विक्टिम लड़ी, इसकी बोड़ी पर स्ट्रगल की निशानी आए ये देखे, खरोचे, राधा पुजारी, मोत गला दबाने से हुई ये भी अटेकर से लड़ी, दोनों की मोत लगबग एक ही समय पर हुई है मुश्किल से चन्द मेंटों का फारा सर, राधा पुजारी के गले पर जो स्ट्रेंगूलेशन के मार्क्स मिले हैं उससे हमें ये फिंगर प्रिंट्स मिले हैं काफी दुनले से हैं, सी मालती की बॉड़ी पर कुछ उंगलियों के निशान मिले हैं सिर्फ एक की उंगलियों के निशान है या और भी है हमें मालती की बॉड़ी पर तीन अलग लोगों के फिंगर प्रिंट्स के निशान मिले हैं उसमें से एक fingerprint, राधा की बॉड़ी पर मिले हुए fingerprint से मैच करता है. इसका मतलब ये है कि दोनों बॉड़ी पर वान सेट ओफ फिंगरप्रिंट्स कॉमन हैं. इस जो तीन सेट ओफ फिंगरप्रिंट्स हैं, यह इनी तीनों विक्टिम्स के हैं और फिर किसी और के हैं? नहीं, इन तीनों के अलावा, तीन अलग लोगों के फिंगरप्रिंट्स हैं. और सर, माल्ती की बॉड़ी पर जो फिंगरप्रिंट्स मिले हैं, वो धुन्दला से गया है, शायद काफी जड़प हुई होगी, माल्ती काफी लड़ी होगी. इनने दो गोलियां लगी, एक पीछे से सिर में, एक सामने से सीने में. शायद ये भाग रहोगा जब पहली गोली इसके सर के पिछले हिस्से पलेगी. और गिरने के बाद दूसरी गोली सीने में मारेगी हैं. पॉइट ब्लेंक रेच. तमंचे की गोलियां, छे गोलियों वाला तमंचा है, लोकल मेट. छे गोलियों वाला तमंचा है. इस आदमी की अडेंटिटी का पता नहीं चला है, लेकिन इन दोनों अड़ों की पचान हो चुकिये. डॉक्टर, इन तीनों की मौत कब ही होगी? यहां लाने के तक्रीबन 18-20 कंटे पहले. मतलब, कल 26 यून के शाम, चार से पांच के पेज राइट? साब, मेरी पत्नी मालती और रादा बेन, सालों से एक साथ लकडी चुडने जाती थी. ललन भाई क्या लकडी बेज कर आँज बज़े तक घर लोटाती थी. किने बज़े निकल थी तुमारी पत्नी कर से? तीन बज़े साब. कल भी मा रोस की तर है, तीन बज़े ही निकली थी घर से. खाना वाना खाके थोड़ा सुचता ही. उसके बाद, रोज मालती के साथ ही जंगल भी जाती थी. आँची साब, मा कहती थी, तोनों जंगल के बाहरी मिलती थी. पर साथ में लकडी जुनती, और ललन भाई के हाँ साथ में बेच्टी. साब मै तो ठीक टा कमा लेता हूँ. कही अर्सों से मा का बोल रहा था कि साथ साल से लकडिया चुन रहा हूँ, अब तो बंद कर दो. यदिती बजे मेरी कबाई पसंद हूँ. इस आदमी को पैचानते हूँ? नहीं पैचानते साब. नहीं साब कभी नहीं. मालती ने कभी किसी आदमी का जिक्र नहीं किया. कैसा हो सकता ऐसे? लललन इसे पैचानता है और तुम नहीं. यादमी, तुम्हारी मा और गोपी की बतनी मालती के साथ जंगल में लकडिया उठाने जाता था. और तुम और गोपी दोनों ये गह रहे हो, कि तुम इसे नहीं पैचानते हैं. चलता हूँ. ओ ललन भाई, अब तो हमारी लकडियों का भाव बढ़ा देओ. जब सामने सम को चार पईसा मिलेगा, तब भी तो हम दो पईसा दे पाएंगे ना? हम से ले कही नाओं में सावार हैं. पर हम्री नाओं जादा जुकिये ललन. राधा जी, ऐसा लगता है, लेकिन ऐसा है नहीं. गैच है मीने से लगबग रोजी देखता थे इसादमी को. कहा? यहीं, राधा बयान वा मालती के साथ आता था, उनकी बूरियां उठा के. और रखता था और चला जाता था. रखता था, चला जाता था, उन लोगों में कोई बादशित नहीं होती थी? साब दो सब्दे बात होती थी उससे, कहता था चलता हूँ. चलता हूँ. और मालिक फिर अगले दिन हाजिर हो जाता था, इनकी बोरियां उठा के. वो उसे लखड़ियां उठाने के पैसे देती थी कहा? हमारे सामने तो नहीं दिया कभी. तुमने कभी पूछा नहीं, कौन है, क्या नाम है? अरे साब, हमको लगड़ी से मतलब है, उन लोगों को पैसे से मतलब, मतलब था. मनब, तुमारी कोई बातशीत नहीं होती थी उनसे? जी नहीं साब, साम मालती को मैं दो सालों से जानता था, और पूरे गाउं को पता है कि वो गोपी की दूसरी बीवी है, पर मजा लेकि मैंने कभी पूछा हो कि वो पहली बीवी चंदा के साथ कैसे एक छट की नीचे रहती है. मालती तुमारी दूसरी पत नहीं थी? जी साब, तभी मैं सोच हूँ तुम दुखी लग रहे थे, डरे वे लग रहे थे, लिकिन परिशान नहीं, क्या कह रहे हैं साब, मैं तो बहुत परिशान रहूं कल चाम से साब, तभी तो गाउवालों के साथ रात बर जंगल में ढूनते रहे हम, नवीन भी बहुत परिश है कि वो इस अग्यात आदमी को पिछले च्छे महीने से रोज देखता था, लेकिन उसे इसका नाम नहीं मालूँ, सर कहा तो रहे नहीं पता, पैसर दो चार लोगों को मैं इलाके में घुमा रहूं, ये पता करने के लिए कि वो आदमी था कौन, सर ये तीनों एक दूसरा क पर इस वक्त हमारे पास उस पर शक्रन जैसे कोई डिटेल नहीं है, ये निशाना माल्ती भी हो सकती थी, ये माल्ती गोपी की पहली पतनी चंदा के साथ एक ही चछत के नीचे रहती थी, और दोनों में बिल्कुल नहीं बनती थी सो, पूछे है मज साहब, दोनों बीविया आप शर्मीला जी से पूछ लीजिए, शर्मीला कौन? उनकी पड़ोसन है, दो धाई साल पहले गोपी ये दूसरी वाली को बेहा कर लाया था, जिसका मडर हुआ, माल्ती, दोनों की मजबूरी थी साहब, दोनों का कोई मायका नहीं है, मेरा मतलब परिवार नहीं है, तो अ कोपी ने कुछ काइदे कानून बनाए थे, जैसे एक दिन चंदा खाना बनाएगी, बर्तन मांजेगी, और घर के सारे काम करेगी, तो दूसरे दिन माल्ती, सर अपने दो चर खबरी उस मोहले में पता लगा रहे है, कि उन दो औरतों और उस आदमे की बीच में कोई चकर व लेकिन पास से, हमें इस अग्याद आदमी की अडेंटिटी का जल से जल पता लगाना होगा, सर गोपी की पहली पतनी चंदा को सबसे पहले इंटरोगेट करते है, इस वक्त सबसे मजबूत थेंगल उसी का लग रहा है, उसको और मालती की बीच काफी जगड़े होते थे, और सर, नवीन की मारा था, बहुत इसी थी साधी औरत मालूम पढ़ती है, किसी न उसके बारे में घलत नहीं बढ़ा, वो शायद गलती से मारी गई हो, इन तीनों के वीज रिष्टा क्या था, और इस रिष्टे से किसे आपत की थी, वो हमें बताएगा कि निशाना कोई ए शुरुआत होई एक आदमी के साथ जो कुछ जानता था क्या जानते हैं तुम ट्रिपल मटर के साथ के बारे में हम मडर मटर के बारे में कुछ नहीं जानते हैं पर सब जो आदमी मारा गया है, उसको हम जानते हैं उमेशिया था, करते क्या हो तो? साब, वो सहारनपूर हाईवी के बाइपास के पास एक होटल बन रहा है हम वहीं पर काम करते है उस अदमी की जो लाश मेली है उसकी तस्वीरें किसी महले में दिखाई थी किया? नो साब, सार पूष्टाच ही चल रही है, वो भी जबानी और सार लाश की तस्वीरें नामने टीवी बे दिखाई हैं और नहीं किसी अटबर उस लाश की तस्वीरें हमने किसी को नहीं दिखने तुझे कैसे पता चला कि जो आदमी मारा गया है उसे तू जानता है? वो जो आदमी मारा गया है, वो हमरा दोस्त ओमपरकास ही था लेकिन तुझे कैसे पता चला कि ओमपरकास मारा गया है? अमेस! यो मेस! का हुआ है गुड्डू? वहाँ जंगल में पुलीस को तीन लाशे मिली हैं कौन थे हो लोग? गाओं की दो ओरते थी और एक आदमी और जो आदमी है तुम्हारा दोस्त ओमपरकास लिखता है जब आप लोगन को लाशे मिली थी तब गुड्डू वहीं पर था गुड्डू जो है वो ओमपरकास के गाओं का ही लड़का है वो आप लोगन से कहने के लिए डर रहा था तो उसने हमको आगर बता दिया हां सब यह हमरा दोस्त ओमपरकास है सब हम इन्हें नहीं जानते हैं लेकिन हमको इतना मालूम है कि ओमपरकास किनी तो औरतों के लिए लकडियों की बोरियां उठाता था अरे ओमपरकास हां एक बात पूछां का यह बताओ कि तुम्री फैक्टरी की शिप्ट तो चार बजे खतम हो जाती है ना हां तुम कहें नहीं हमरे साइट पे आ जाते हो साड़े चार से साड़े साथ बजे तक तीन घंटा काम करें और फेकेदार से घंटा के साब से मजदू मजदूरी ले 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 उस मजदूरी से हम कौन सा बंगला बना लेंगे हां और वैसे भी हमारे लिए आठ घंटे बहुत है फेक्टरी में दिन के एक बहात बता उदू और तन के लिए तु जाता है जंगल में बजन उठाने के लिए कितना पैसा देती होंगी तुझे अरे हमरी साइड पर दुगना तिगना मिलेगा हम एक पैसा नहीं लिया उनसे अ आ रही थी अरे अरे का हुआ अरे छोट लगी का साय थोड़ी मोच आई है चलिए तो आप आउचा देते चलिए चलिए तो आपना लकडिया भी देदे जाम उठा लेंगे आरे नहीं नहीं अरे तो आज हमें उठाने दीजिए आरे रहने दे चाहिए लाइए तने का आराम भी कीजिए दीजिए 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 वो दोनों बहुत गरीब है हमरे जैसी बैचारी लकडियां बेज कर 2-4 पैसा खमा लेती है और हम भी फैक्टरी से जाने के बाद जंगल में जाके उनकी मदद कर देते हैं सब हमने कभी पूछा ही नहीं कौन ओरते हैं क्या है कुछ नहीं अच्छा ओमेश ताल में क्या कुछ काला था पता नहीं साब पर पिछले आठ साल से उम्परकास हमरा दोस्त है जब उ गुरखबूर से आया था था ना तब से हमरे साथ ही रहता है सच कहें तो बहुत सीधा एकदा संथ जैसा तुमारा एदोस्तों परकाश किस वेक्तरी में काम करता था साब वो सक्तिमा इंडस्ट्रियल स्टेट है ना वहीं पर जिया एडी टैक्सटाइल का यूनित है है सर, जे एंडी टेक्स्टाल्स में सभी सोम्प्रकाष को संत आदमी कहते हैं अगर ओम्प्रकाष संत था तो फिर वो शयतान कॉन है जिसने तीन तीन लाशों बिछा दें सर, विक्टिम राधा का बेटा नवीन और उसकी बीवी जानवी इन दोनों की खूब ग्रिलिंग की, खबरी भी लगे हो गए लेकिन अभी तक इतना ही पता चलाए कि राधा एक सीधी साधी हो राधा थी, किसी से कोई दुष्मन ही नी थी इसकी इतना खयाल रगती थी मैं माजी का और पुलिस वाले हमारी पड़ोसन से पूछ रहे थे कि हमें माजी से जगड़ती थी एक तो मा के जाने का दुख उपर से उल्टे सीधे सवाल और इस वाले पूछा किसी से कि मैं मा को मरवा सकता हूँ कि वह जानता तक नीत हूँ साथ वी को कि इतनी बहर मैंने of मा से काहा था की लखड़ी वाला काम बंत का पर नहीं जित पकड़के बैठी थी लोग तरहे तरहे की बाते कर रहे हैं कि मा जी का और मालती का उसंपरकाष के साथ क्या चाल रहा था सबते कि राधहरा अमेश को बताया और जितना एमेशने हमें बताया हमें सिर्फ उतना बताया integr के आगे य ships का राधहर मालती के साथ क्या संबन था यह रहाए गया मालती का सब लकडी से फोड़ा गया एम यह फोडंटार का गलाध अभाया गिया नम् Mafraigash अब भी तो चुपचप खाना खा रहे हैं रोज तो चुडाल के खाने की तारीप करते रहते ते और हम्रे साथ गाली गलोच कहीं ऐसा तो नहीं तीसरी का बंदो बस करके रखा हो तो हम दोनों में से एक को बाहर निकाल ला था लगवास नगर मुझे तो साखे कि मालती को तूने मरवाया साथ हमने ही मरवाया उसको उस आदमी को हमने ही उसके पीछे लगवाया था उस पे नजर रखने के लिए और फिर मरवा दिया राधा जी को और उस आदमी को भी साप भी मर गया और लाठी भी नहीं डूड़ी ताने घिस रही है कि सच बोल रही है आप तो ऐसे डर रहे हैं जैसे में आपको सच्चाई का काला चिट्था खोल रहे हूँ बंद्रा का अपना कंदा पीनवर्दी के पुलिस वाले दीवारों पे कान लगाए खड़े हैं उठाले जाएंगे हमको और भरता बना देंगे दोनों का किया चंदा तीन-तीन मर्डर करवा सकती है सर अठवा के थोड़ी गर्मी दिखाते हैं वैसे भी फोरेंसिक ने क्लियर कर दिया है कि इस अटाइक में तीन लोग शामिल थे वो सकता चंदा ने किसी को सुपारी दियो या भी खुद दो लोगे साथ मिल कर ये काम कियो सैनी कल सुबे सबसे पहले चंदा को लेका रहा हूँ कितनी भडास थी, कितनी जलन थी कल नापने सौतन थी हमरी वो भागाई थी गोपी को त उठालाया दुश्मन थी हमरी वो कितनी दुश्मनी थी? किस अब तक गई? हम भगवान से रोज प्रातना करते थे क्यों हमरे घर से हमेशा के लिए चली जाए लेकिन दुनिया से नहीं तेरी प्रातना तो कबूल हो गई? नहीं? या कबूल करवाई गई? हमें इतनी हिम्मत नहीं है कि किसको मरवा सके और वैसे भी साब हमारी दुश्मनी मालती से थी बाकी दुखों तुम जानते तक नहीं तो उनको मरवा के उनको कौन सा सुकून मिल जाता? रास्ते का पत्तर हटाते वाद आसपास के कंकड़ों का ख्याल कौन रखता है? किराधाओं परकाश ये तो आसपास के कंकड़ थे जने तेरे भेजे तीनों हत्यारों ने यो ही माड़ा कौन थे? किराय के? रिष्टेदार? या दोस्त? कैसी बाते करते हैं आप साब? हम कैसे किसी को किराय पे लेकर आएंगे? लोग हमें किराय पे ले जाते हैं अपने काम के लिए हमारा पती मजदूर है और हम हम होटल में साप सफाई का काम करते हैं साब दो बत की रोटी ठीक से कमा नहीं पाते तीन तीन गुंडों को पईसा कहा से देंगे? दोस्तो और रिष्टेदार, ये तो भिना पैसे कही काम करतेते हैं? हाँ साहब, लेकिन दोस्ती और रिष्टेदार इतनी गहरी होनी भी तो चाहिए ना? हम अनाथ है बच्पन से, ये ग्यारा साल से अपने अपको सम्हाल रहे हैं, और उन माल्ती, माल्ती को तो सुम जुबान से काट ये साब, मारने वारने का कभी नहीं सोचा उसको, ये चंदा काफी धीट है, इसके और गोपी के फोन रिकॉर्स में कुछ निखा रहा है सर, तीन तीन कातिल, तीन विक्टिम, इन तीनों को भला किसी ने क्यों मारा होगा, दो लख्णिया चुनने वाले गाओं की गरीब ओरते हैं, और एक फैक्टरी में साफ सफाई का का काम करने वाला आदी, वो भी संट टाइप का, सर कर ये ऐसे तो नहीं टागेट ये ओंपरकाश थ उसकी कड़ी क्वेस्टिनिंग और क्रॉस क्वेस्टिनिंग की गई, उसकी सारी डीटेल्स खोद निकाली गई, लेकिन उसके खिलाफ शक करने जैसा कुछ भी सामने नहीं आया, तो फिर इस हत्याकांट का मकसद क्या था, वो एक सिंगल सुराक क्या था, जो इस भयंका ट् कॉंट्रेट के लिंग का केस है, सर तमंचा आसपास के एरिया में कौन यूज करता है, आप देख सकते हैं, और वैसे भी हमारी डिस्ट्रिक्ट में पांसो हजार उपय में तमंचा चलाने वालों की कमी नहीं है, ओंपरकास को छैगोलियों वाले तमंचे से मारा गया है, ज लेकिन लोकली में तमंचे का कोई रिकॉर्ड नहीं होगा, जानता हूं से नहीं कोई रिकॉर्ड नहीं होगा, रिजिस्ट्रेशन नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा, फिर भी पूछ पूछ कर सूंग सूंग कर किसी भी हालत में इस तमंचे तक मुचना है, दूसा कोई र पर लुचे देखो टेबूल के ते बढिया है, कुमारा है कि कुंचका चुका है, का है, तुमको का कतना है, हामें खास तमंचा ढूंड रहे हैं, घास के बोरे में सुख होज रहे हो, यहाईवे, हाईवे, यहाँ से रोज हजारो ट्रक निम्हें पलते हैं, और लगबख सब पर द्राइवर के पास कमंचह होता है, जब जब सहाराण पोर से माल लात कर न याते हैं, और सहारं दून जाते हैं, तब आइवे पे लुटेरे ध्हावा बोन देते हैं उनसे बचने के लिए, और कभी-कभी यह चल भी जाता है. सर जिस जंगल में कांडवा वो सहारन पूरा देहराद उनके बीच में पड़ता है हजारो ट्रक अब डाउन करते हैं तो हम भी हजारो आदमी लगा देंगा अली तूस की चिंता मत कर तो बस ये पता लगा कि उम्परकाश पर थमंचा किसने चलाया और साथ में दो गरीब उटो कमाड डाला सर लोडिक से जाये तो पहले जेंडी टेक्स्टाइल पर दावा बोलना चाहिए ये उम्परकाश वहां जॉब करता था वो सकता किसी ट्रक वाले से भंगा लियो जे एंडी टेक्स्टाइल को डेट करो शक पहले तीनों विक्टिम्स के करीवी लोगों पर था फिर इंवेस्टिगेशन का फोकस शिफ्ट हुआ ब्यक्तिकत दुश्मनी पर और आखिरकार किसी अग्याद हमले का एंगल भी इंवेस्टिगेट किया गया अब सारी तहकीकात एक तमंचे पढ़ती की थी किसने ये तमंचा फायर किया था और वो कौन तीन लोग थे जिन्होंने ये तीन कतल किये थे और क्यों इस ट्रिपल मुडर ने सारे इलाके में संसनी फैलाती थी लोगों में बेचैनी बढ़ती जा रही थी वो भी जानने के लिए उतने ही उत्सुक थे जितनी पुलिस क्यों हुए थे तीन कर ले हलो हलो क्या मैं सब इंस्पेक्टर सेनी जी से बात कर सकता हूँ? आपके इंफॉर्मर ने मुझे कॉंटेक्क किया था कईए? क्या कहना आपको? वो आपके इंफॉर्मर ने कहा कि हमारे ट्रॉक ड्राइवर में से जिंजिन के पास में गन है, तमंचा है आपको बता है कि इनके पास है? देखे सर, इस ठीपल मर्डर और तमंचे के बारे में मुझे कुछ नहीं पता तो जो बता है, वो बताईए दावे के साथ तो नहीं कह सकता, लेकिन उस दिन 26 तारीक को हमारे वेरहों से पिकप था, पाच बजे लेकिन वो पिकप लेट हुआ, पाच की जगह साले छे बजे निकला और ट्रक साहरनपूर से आई थी कितने बजे हैं, कितने बजे हैं, ट्राफिक लग गई थी ना साब, उबार का तो पूरा रोड जाम पड़ा है, चार गंटे दो हम खुद अटके पड़े, साब हम लोग सुभा 11 बजे साहरनपूर से निकले हैं, साब हमें भी तो रात को चलाना पड़ेगा न गाड़ी, ख साहर सिद्धी की क्रीनर थाउस ट्रक का, हाँ पर आप इन तीनों के बाद क्यों कर रहा हूं, सर न तीनों ने कहा कि वो लेट हुए थे, हाँ तो, सर मेरे सुपरवाजर ने ने मुझे एक बात बताई, सर ये तीनों एक नंबर के जूटे हैं, क्यों? सर आज जब मैं छाप सबी ट्रकों के नंबर याद हो गए, तो ये ट्रक देखका मैंने फॉरन पचान लिया, फिर मैंने सोचा चापर रोड पर ट्रक थी जंगल के पास, और वहां से जादा से जादा पैतालीस मिनट लगने चाहिए थे, उस समें तीन बज़रे थे, तो चार बज़े तक यहा आ करते हैं? नो सर, उनके बास गरिश ने दूसरे द्रावर भेज रखे हैं, क्यों? आपने शिकायत की दिगया? ने सर, मैंने शिकायत तो की नहीं, लेकिन छबिश तारी के बाद, दुबारा वो लोग यहां माल लुठाने के लिए लिए हैं, अच्छा किया जो आपने इंफ सर्कम्स्टैंशल एविडिस तगडे बन रहे हैं, सर, जंगल के पास ट्रक, शराप कनशा, जूट बोलना और लेट होना, फोन नी करते हैं, डारेक्ट टा लेते हैं, सैनी, तुम एक काम करो, ट्रांस्वर्ट कम्पनी के माली गरिश को फोन लगा और उससे कहो कि तुन्ह क को महीं बुला दे, कादर सेयद मोसिन अंसारी और जहीर सिद्धिक, गरिश, कि तीनों इस वत किस सेक्टर में ट्रक चला रहे हैं, जी हां सर, ये पहले देरादून सारनपूर रूट कर रहे थे, पर अब मैंने उन्हें बद्धी हिमाचल साइड में लगा दिया है, पर बा बात क्या है सर, इन तीनों को तुरंट फोन करके अपने ओफिस बुला, मैं साड़े बारा बज़े तक महाँ बहुत रहूं, और निंसे कुछ मत कहना के मेरी तुमसे क्या बात है, और मुझसे पूछने मत कि मैं क्यूं कह रहा हूं, बज़ इतना कह रहा हूं, उतना करता ल डेलिवरी कहा करने है, गिरिश भाई, बताता हूं, बताता हूं, पिसा इसे नी, गिरिश भाई, यह क्या हो रहा है, गिरिश भाई, दर असल जो कांड होना था, वह हो चुका है, कैसा कांड साब? 26 जून को, शाम 3-4 बजे के आस पास, चापर गाउं के पास वारे जंगल में तुम लोग क्या कर रहे थे? 26 जून की शाम को, तीन से चार के आस पास, 26 तेरा ट्रक किसी ट्रैफिक में नहीं भसा था, बलकि चापर गाउं के पास वाले जंगल से लग कर बार था, सबूत है इसके हमारे पास, तुम तीनों के फोन रिकोर्स बताते हैं, कि तुम तीनों वहाँ पर थे, अब तुम तीनों मुझे यह बताओ, कि तुम लोग वहा कि तुम लोग वहाँ पर थे, और बस एक लभी में यह सब हो गया, देखो, इस वक्त मुझे सिर्फ सच सुनगा है, पूरा सच, और वो भी बहुत चलती है, ज्या तो तुम तीनों मुझे ऐसे ही सच मताता हूं, नहीं तो अतनियों में हाथ डाल के सच निकलोंगा। कि आखिरकार पुलिस उन तक पहुँची कैसे? इन तीनों ने कभी नहीं सोचा था कि ऐसा हो सकेगा किसी दिन, ठीक उसी तरह जैसे इन तीनों ने सोचा नहीं था कि 26 जून की उस शाम को जंगल में क्या होने जा रहा था? अरे आजाओ भाई लोग बहुत भूग लगी है हो जाए दो तो घूट अरे हो जाए इसमें पूछने वाली क्या बात है? हुआ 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 है उस्ताज जी, दो दो गुट हो गए अब दो नेवाले भी हो जाए पांच बजे तक पहुचना भी तो है वेराऊस बहुआ है रोज का काम है मेरा माल उठाओ, माल पहुचाओ असला मसीन हो गया है आखे मूद के भी पहुचा दूना तो भी माल पहुच जाता है जहां पहुचाना होता है राधा बैन, बालती बैन, हम पहुच गए है अरे हाँ हाँ, बैठो भी अब तक हमरी लखड़ इकटा नहीं हुई है ठीक है, बैटें वहाँ पहुचाना हाँ कर्णकर मुचाना यदी छिसया यदो कर्णकर मुचाना कर्णकर टाम कर्णकर इसthe करणकर सेरे करणकर कर्णकर जाहीर, हसीन देख, संगल में पंगल, हो जादो दुबूर कौन है आप लोग? क्या चाहिए? क्या चाहिए? यही सुला देंगे तुम सबको चलो, जायासे, निखलो क्या चाहिए? क्या चाहिए? पेड़ से बांद देते है इसे ऐसा लगेगा कि खुद्खुशी कर ली इसना क्या चाहिए? जादो क्या चाहिए? जादो क्या चाहिए? क्या चाहिए? क्या चाहिए? क्या चाहिए? क्या चाहिए? क्या है? क्या चाहिए? क्या चाहिए? ओऑजीन समभल उसे उसे देखल मैंचा क्या चाहिए तौ? क्या चोँड़ जिए चोट तेभ आत! जो निकलतेज से पहले को यह और आजा चो राता बैन माल्ती बैन क्या करने अधर क्या हो गया साथ इंदे लोगों का मडर हो गया सो हो गया सब निकलते है यहां सिंदे अधर तुम लोगोंने एक औरत का रेप करना चाहा नहीं हो तो उसे मार ड़ा एक दूसरी औरत ने तुम्हें देख लिया तो तुमने उसे भी मार डा ला उसके बाद एक आदमी ने और देखा तो तुमने उस आदमी को गोलियों से पूण ना देख दी इन तीनों की मालती से कोई जान पहचान नहीं थी। बस वो उसे अपनी नशीली हवस का शिकार बनाने की कोशिश में थे। ना वो राधा को जानते थे और ना उनका उन प्रकाश से कोई तालुक था। कादर, महसिन और जहीर ने इन तीनों विक्टिम्स के मुबाइल फोन ले लिये थे और सहारनपूर हाईवे के पास एक नदी में फैंक दिये थे। मालती और राधा के घर वाले और उन प्रकाश का दोस्त उमेश इन तीनों में से किसी के पास शब नहीं थे अपने शौक और शोक को बया करने के लिए। जब उन्हें पता चला कि दरसल तीनों के तीनों मौक के घाट सिर्फ इसलिए उतारे गए क्योंकि वो कातिलों की विक्रिती के गवा बन गए थे। अदालत में दलील जरूर होगी कि तीनों आरोपी बेहत गरीब परिवार से आते हैं और उन परिवारों की जिविका के लिए कमाई का एक मात्र जरिया भी हैं। ये भी आर्ग्यू किया जाएगा कि ये तीनों फर्स टाइम क्रिमिनल्स हैं। लेकिन ये ट्रिपल मर्डर इन तीनों कातिलों की जर्टा का उधारन है। इन तीनों ने वो जर्म किया है जो दुनिया का सबसे संगीन जर्म है। हत्या। तीनों आरोपियों को आई पी सी की धारा 302 के तहएट हत्या के लिए और धारा 201 के तहएट सुबूत मिटाने के लिए गिरफतार किया गया है। इन पर गैर कानूनी हत्यार रखने के और बलातकार करने की कोशिश के चार्जिस भी लागू हुए हैं। तीनों फिलाल जुडिशिल कस्टडी में हैं। कल रात CID के एपिसोड के बाद आप से फिर मुलाकात होगी एक और चौका देने वाले केस के साथ। तब तक सुरक्षित रहें सतर्क रहकर एक अच्छे नागरिक का फर्ज अदा करें। और देखते रहें क्राइम पेट्रोल सतर्क सबक एक को सीख हम सब को जय है।